क्रिकेट के भगवान सचिन तेंदुल कर जल्द ही 70 mm के सिल्वर स्क्रीन पर दिखाई देंगे उनके जिन्दगी पर बनी हुए फिल्म सचिन अबिलियन ड्रीम्स का टीजर लॉंच हो क्या है झाल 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 इस फिल्म का डिरेक्शन जीम्स एसकिन कर रहे है जीम्स एसकिन लंड़न के मशूर राइटर, डिरेक्टर और प्रिडूसर है मेरट कैंट से तेंद्गा का आतंक समाब्त हो चुगा है वन विवाक से आई टीमो ने उसको पकड़ लिया है और आप देख सकते हैं मेरे पीछे जो वैन खड़ी है इसी में वो तेंद्गा को रखा गया है फिलाल तेंद्गा बेहोश है और पिंजरे में है और लगातार जो प्रयास किये जा रहे थे लगबग 48 गंटों से जादा से उसमें अब कामियाबी मिलती नजर आई है फिलाल तेंद्गा बेहोश है उसको दो ट्रैंकुलाइज जो है इंजेक्शन दिये गए है उसके बाद ये बेहोश हुआ उसके बाद इसको पकड़ा गया आपको बताना चाहूँगा कि इंजिनिरिंग मैस के वेर हाउस में ये पिछले लगबग 24 गंटे से जादा से बना वा था और इस तेंद्गा ने लगबग आदा दरजन से जादा लोगों को गायल कर दिया था आप देख सकते हैं किस तरीके से इस तेंद्गों को देखने के लिए भीड यहाँ पर इकटी है साथ ही प्रिशाशन और पुलिस के वो लोग और साथ में वो टीम भी यहाँ पर मौजूद है जिनोंने इस तेंद्गों को पकड़ा है लगातार 48 गंटे से ज़्यादा जो तेंद्गों का आतंग था वो जो है अब समाफ्त हो गया है फिलाल इस तेंद्गों को यहाँ से वन विवाकी टीम अपने साथ ले जा रही है और इसको वन में छोड़ने की तैयारी की जा रही है उज्जेन में सिंगस्त महाकोंगी की तैयारियों को लेकर साथू संतों ने नाराजगी जाहर की है मिला शुरू होने में बस थोड़ा ही वक्त बचा है लेकिन तैयारियां अभी अधूरी ही है श्चिवराद सरकार का दावा है कि मिला शेत्र और शेहर को सजाने सवारने और साथू संतों को कोई परिशानी ना हो इसके लिए इस बार सिंगस्त मेले का बजट करी 3500 करोड रखा गया है लेकिन साथू संतों को मिलने वाली मूल भूत सविधाओं के मामले में कहीं न कहीं मिला प्रसाशन पिछड़ा हुआ नजरा रहा है सिंगस्त मेला शेत्र में अधूरे पड़े कामों के विरोध में अखिल भारती संत संविति के प्रदेश इकाई ने मंगलनाथ जोन में सांकितिक प्रदर्शन करते हुए धर्ना दिया सादू संतों का आरोप है कि मेले में स्वक्षता के लिए 117 करोड का बजट रखा गया है बावजूद इसके तौालेट निर्मार से लेकर वेस्टिश उठाने तक के इंतिजाम अधूरे हैं जबकि मेला शुरू होने में एक हफते का ही वक्त बचा है प्रिटिन का शाही जोडा केट और विलियम 16 अपरेल को जिस वक्त ताज के दीदार के लिए यहां पहुचेंगे तो उनकी इस शांदार याद में कहीं ना कहीं आज जो फैंसिंग ताज की मीनारों के चारो तरफ लगी हुई है वो एक रोडा बन के सामने आ रहा है मैं आपको दिखा दू कि ताज मेहल के चारो मीनारों पर इस वक्त संदक्षण का कार चल रहा है जिसमें इन चारो मीनारों को फैंसिंग से ढखा गया है क्योंकि Kate चाहती है कि उनका उसी सीट से एक शांदार फोटो उनके साथ ग्यादकार लमा उनका जो हमेशा जीवन पर साथ रहे जिस तरह से खुद उनकी सास यानि की डायना जिस सीट से जो उनना फोटो के जाया था उसके बाद ही उस सीट को डायना सीट बोलने बोला जाने सबसे महत्पूर बात यह है कि इस बारे में ब्रिटिश हाई कमीशन की दरब से दरख्वास एसाई के पास पहुंचाई गई है लेकिन एसाई ने साफ तौर में मना कर दिया है कि किसी भी हालत में दो महीने से कम वक्त से पहले इस फैंसिंग को जो यहां पर मिनारा को चारो बारता की तस्वीरे सामने आई है जिसके बाद मुदफराबाद में पाकिस्तान के खिलाफ जबर दस विरोध प्रदरशन हो रहा है और इस प्रदरशन को रोकनी के लिए पुलिस ने बरबर तरीका अपनाया पाकिस्तान के खिलाब विरोध कर रहे युवाओं पर पुलिस ने जम कर लाठियां बरसाई मुज़फराबाद में पाकिस्तान के विरोध में सैक्डो युवास सडक पर उत्रे थे इनका आरोब है कि पाकिस्तान उन पर लगातार भेदभाफ कर रहा है और जुल्म धा रहा है उनके साथ जानवरों से भी बत्तर सलूग किया जा रहा है इसी वजह से वो पी ओके को आज़ाद करने की मांग कर रहे हैं ये प्रदर्शनकारी पाकिस्तान की बरबटा से आजादी चाहते हैं और इनकी यही मांग पाकिस्तानी सरकार को पसंद नहीं आती क्यूंकि वो तो सालों से जम्मु कश्मीर पर नजर गड़ाए हुए है और जब तब अपने पिछों के सहारी यहां माहौल खराब करते हैं लेकिन ये तस्वीर पाकिस्तान को बेनकाब करने के लिए काफी है सड़को पनिकले सैक्रो प्रदर्शनकारी ने पाकिस्तान के खिलाफ जबरदस्त नारे बाजी की इनके हाथ में तख्तियां हैं जिसमें लिखा है कश्मीर बच्चाने निकले हैं आओ हमारे साथ चलो पीयो के में इस तरह के प्रदर्शन नए नहीं हैं पाकिस्तान के जुर्म के खिलाफ यहां लगातार प्रदर्शन होते रहे हैं लेकिन पाकिस्तान अपनी बरबरता से लगातार इन्हें कुचलने की कोशिश करता रहा है अमेरिका रूस एक बरती रामने सामने है बाल्टिक सागर में यूएस नेवी और रूसी फाइटर प्रेंस के भी जंग जैसे हालत पैदा हो गए है दरसल दो रूसी फाइटर जेट ने यूएस नेवी के वार्शिप का चक्का लगाया करिक 30 विट से भी कम पूचाई से वार्शिप की निगरानी की फोटो लिये वाइट हास नो रूस की इस हरकत पर कड़ा एतराज जताया इसे उकसाने वाला कतम बताया बताया जारा है कि उस वक्त अमेर्की वार्शिप लेनिंग्रेज से 70 माइस दूर आपरेट हो रहा था इस दोरान दो रूसी प्लेंस आए अमेरिका का दावा है कि उनका वार्शिप वहां रूचीन चेनिंग मिशन पड़ था इसी तरह 12 अपरेल को भी इस तरह की घटना देखने को मिली इस बार रूसी हेलोकॉप्टर ने अमेर्की वार्शिप का चक्कर लगाया